कि बिस्मिल्ला रख्मान रहीम आज बेसिक सोफ ट्रिग्नोमेट्री का दूसरा लेक्चर है जैसा के पहले लेक्चर में हमने एंगल के बारे में डिसकस किया था आज दूसरा डॉपिक उसका उठाया है मैंने जिसमें हम साइड्स की बात करेंगे सबसे पहला पॉइंट जो कोंसी ट्राइंगल के बारे में हमने समझना है सबसे पहली बार कि वह त्राइंगल ड्राइंगल है जिसका हमेश्या ना का होता है इंति नों इंतिनों ट्राइंगल में एंकल जो है मैंने 90 का बनाया है इसको यूँ जाहिर करते हैं यूँ बोक से यह इस साइन से ठीक है अब इसकी साइट के नेम आपको बता देता हूं तीटा है यह फर्स काट है यह एंकल ठीटा है इसके ओपोजिट जो साइट होगी ओपोजिट साइट उसे हम कहते हैं पचाइन देर मिंदी कुले मैं इससे पीज से जाहिर कर सकते हैं ठीक है और इसके जो एड़्जेस्ट इ साइड होगी जने इसके साथ जो साइड वगी इसके साथ ये एंगल बना केंगे ठीक है इसे केंगे हाइपोटीनियस इसे आई से भी दाहिर किया जा क्या है आगे मैं इसे H P और B कहूंगा लेकिन इसका मेनिंग होगा पर पंटिकूलर बेस और हाइपोटीनियस अब बच्चे-ई गलती करते हैं कि उन्हें एंगल यह बला दिये जाता है यह यनि इस एंगल को मैं आलफा कहा देता हूं लेकिन वह इस रिशाफ से यह यहाँ अपने यह गलती नहीं करनी अब इसका परफेंडिकुलर कौंसा होगा यह परफेंडिकुलर अब इसके एडियसेंट क्या साइड दाइड इसके डियसेंट ये होगी बेस और नाइंटी के ओपोजिट या इंकलाइन लाइन जो है तिर्शी लाइन उसे हम हाइपटेनियस कहेंगे नतलब मेरा अधर टिंडियस फंक्शन चष्ट इसने अधर इन緞त की सोट formula इसके बूसे सब्लींग साइड इन जया सब्सक्रीक जाते हैं जबकि कॉस्साइन की शोट फार्म क्या रहे है है कि आए भी पड़ते है उसके बाद आ जाते हैं तीसरे यह है टेंजेंट थीटा डेंजेंट की शौर्ट फरम एक्टेन इसे पड़ते हैं टेंजेंट थीग परतें उसके बाद को सीकेंट को सीकेंट की शोर्ट फारमे को से TRS банthe उसके बाद आ जाते हैं पांच में पर यह है सीकेंट थीटा इसकी शोट फार्म है सैक उसके बाद आ जाते हैं छे में पर यह कोट इसकी शोट फार्म है कोट इसे कोट थीटा परते हैं उसके बाद आपको यह रैसिप्रोकल इसके याद करने पड़ेंगा इनके छे के छे ना उसके बाद यह रैसिप्रोक्ल आप को याद करने पढ़ेंगे कि कर सांगा सांग कर एड़ा कर तो किया है बनावर को सीघंड जीटा को था यह तीन याद हो गे यह बहुत हो जाएंगे जासे इनकर को सील जानगा क्या है, sign ज्यानिकि reciprocal का मतलब है इसका ult जैसे sin theta गएर है, इसका ult क्या है 1 over cosecant theta, cosecant theta का ult क्या है 1 over sin theta. Coasecant theta है, to secant kakya है cos, tan ka cotangent है, to cotangent क्या है tan. चलें, यहां तक तो हो गया sin theta, cos theta, tanger theta वगया trigonometric function है, लेकिन इसका triangle के साथ क्या relation है, चले यह देखते हैं यह तो साइन थिट है ना इसका ट्राइंगल के साथ यह रिलेशन है कि यह इसकी दो साइड के ना रेशो के बरबर है को भी टेंड भी को सिकंड भी सिकंड भी को टेंड भी दो साइड की रेशो के बरबर है अब कौन कौन सी रेशो है कि मैं आपको बता भी थां और आपको याद करने है ठीक है यह साइन अना यह पर्पेंडिकुलर लेशो हाइपोटेनियुस तो आ जाते हैं को सिटा पे यह बेस डिवाइडिरबाय हाइपोटेनिस उसके बाद आ जाते हैं टेंजन पे यह perpendicular divided by base यह तीनों अगर आपको याद हो जाते हैं यानि कि आपने यह याद कर ली है तो यह तीनों याद करने की जुरूत नहीं है जैसा कि पीछे मैंने आपको बताया कि आपको इसके reciprocal याद करना है अगर आपको याद है तो को सिकन्ड reciprocal किसका था? साइन याद कि अगर साइन पी अवर एच है तो को सिकन्ड क्या होगा? एच डिवाइड़ बाई पी इसी तरह सिकन्ड किसका था? कोज का कोज क्या है? बी डिवाइड़ बाई एच तो यह क्या हो जाएगा? एच डिवाइड़ बाई बाई बी कोड किसका था टेन का टेन था पी डिवाइड़ बाई बी तो कोड क्या हो जाएगा बी डिवाइड़ बाई पी यानि बेस बेस डिवाइड़ परपेंडिकुलर चलें यहां से आपको इनका रिलेशन ट्रैंगल के साथ बता चाल गया कि यह इसकी दो साइड की रेश्यों के बड़ा बड़ा बाई यह तो बता दिया साइन थिटा क्या है कोज थिटा क्या है टेंजेंट थिटा क्या है लेकिन यह नहीं बताया कि हाली साइन थिटा ना आगे हो साइन कोज टेन यह क्या है सीकेंट को सीकेंट को टेंजेंट यह क्या चीज़ है यह क्या है यह दर असल mathematical operator है math के operator है यह बताते हुद इनकी कोई खास value नहीं है हम इसे input देते हैं या गर हमें output देते हैं जैसे मिसाल के तोर पर आपको बताता हूँ एक गंदूम की machine है उसे हमने गंदूम दी as a input वो हमें क्या देता है as a output आटा हमें as a output देता है इस तरह यह भी है अगर मैं इसे देता हूँ value theta तो यह आगे मुझे देगा sin theta अगर मैं देता हूँ से 0 degree ठीक है तो sin 0 पर क्या होता है calculator पर आप निकाल सकते हैं sin का option दिया होगा calculator पर उसके आगे 0 उट करें तो आपको 0 degree 0 ही value देगा अगर चलें एक ओर test कर लेते हैं 90 अगर 90 degree दिया जाए तो calculator पर आप इसकी value निकाल लेंगे तो 1 निकलेगे इसी तरह कोज भी एक operator है tangent भी एक operator है second भी, second भी, second भी इनकी भी example ले ले लेते हैं कोज theta हो जाएगा अगर 0 लेते हैं तो यह 1 होता है अगर 90 लेते हैं तो यह 90 पर 0 होता है इस तरह का 10 का भी देख लेते हैं अगर theta दें तो क्या देगा tangent theta theta कोई ना कोई value होगी degree या radian की form theta क्योंकि angle है जो हमें मालूम नहीं है अगर मालूम हो जाएगा आप मतलग वाईली हमें दे दे जैसे कि मैंने कहा 0 और 90 है परद कार लेते हैं ना हम उसने 0 डिगरी दिया हुआ तो 0 लिया है tangent 0 पर calculator पर आप नकालेंगे तो 0 ही आएगा उसके बाद अगर आप लें इसका 90 पर तो 90 पर यह infinite value देता है जैने कि indeterminate 5 वो value है ऐसे यह उसाहिर करते हैं और इसका ट्राइंगल के साथ relation क्या है ज्यातर वच्चे यही पूछते रहते हैं कि sin theta क्या है आपने तो कहा था कि trigonometry triangle की measurements है उसमें तो side, angle और area के बारे में आपने बताया था लेकिन आप आप कहने है sin theta, 4 theta, tangent theta, second theta, second theta, second theta, tangent theta भी है तो इनका भी triangle के साथ relation है इसलिए हम इने use करेंगे अपने questions में अग ठीक है अभी है उमीद है कि आपको तमाम points तमाम doubts आपके clear हो गए होगे अब मिलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए अल्ला हाफीस